नमस्कार दोस्तों, मैं स्री दीप्तर चोधिल महाविद्याले से स्बी सिंग आर आपनों को विए युति वर्ष के हिंदी साइक्टी कच्छा में हिंदी उपन्यास के विकास क्रम के बारे में बताएंगे आप लोग ध्यान से पढ़िएगा और समझेगा जैसा कि बच्चों हम लोग जानते हैं कि आपनी काल में विक्षित गद्य विधाओं में उपन्यास विधा सबसे ससक्त रही हिंदी उपन्यास के विकास का स्रेम अंग्रेजी एवं बंगला उपन्यासों को दिया जाता है क्योंकि हिंदी में इस विधा का स्री गडेज अंग्रेजी एवं बंगला उपन्यासों की लोग प्रियता से माना जाता है आचार महाविः शादिवेदी ने अपनी प्रसिद्ध पत्र का स्रस्वती में प्रकासित एग निबंग उपन्यास रहस्य में इस बाग कोश्युकार करते हुए कहा है कि उपन्यास के प्रचलन विकास एग स्रिजन का स्रे पश्च्मी देशों के लेखकूं को ही है जिनसे पेड़ा लेकर हिंडी में भी उपन्यास की रचना की जाने लगी बार्तिभट ने भी इसकी पुष्ट करते हुए दिखा है कि हम लोग जैसा और बातों में अंग्रेजों की नकल करते जाते हैं उपन्यास का लिखना भी उन्ही के दिश्टाम परशीख है हिंदी में उपन्यास का आरम भी अंग्रेजी में अनूटित उपन्यासों से उमाना जाता है सन 1833 में बंसी धर द्वारा थामस डे के लोग प्री उपन्यास सेंड फोर्ड एंड मर्दन का अनुवाद किया गया तथा डाक्टर जांसन की उपन्यास रासे लास का हिंदी हुआ सन 1889 में किया गया ठीक हिंदी की प्रत्थम मौलिक पन्यास के संबंध में विद्वानों में मतभेद रहे हैं कुछ विद्वान श्रद्धारा पुलावडी के भाग्यवती जो सनखास शत अत्तर स्वी में लिखा गया को प्रत्थम पन्यास मानते हैं कुछ विद्वान लाला श्री निवास द्वारा लिखा गया परिच्छा गुरू को मानते हैं जिसकी रचना थारोसो ब्यासिस की बेकी गई थी इन्वे से प्रत्थम उपन्यास में सुधारवारी पध्धत पहले अच्छित होती है तथा दिके उपन्यास में भारती संप्रक्तायों संस्कुति की स्थिस्टता को दिखाया गया है अब हम जो अब हमारे सामने जो प्रस्ण उखता है कि हम हिंदी का प्रत्थम उपन्यास किसे माने तो बच्चों हिंदी का प्रत्थम उपन्यास अधिकास विद्वानों गवारा जो माना गया है वह है लाला स्री निवाजदास प्रिच्छा गुरू जिसकी रचना 1882 में खीते है लाला स्री निवाजदास प्रिच्छा गुरू को ही हिंदी साइक के सभी में द्वानों गवारा हिंदी का प्रत्थम उपन्यास माना गया है ठीक, अब हम बात करते हैं, हिंदी उपन्यास के विकास करम का अध्यर्द अले के लिए हम हिंदी उपन्यास के विकास करम को तीर भागों में बाढ़ सकते हैं, कौन कौन से? यहां है, फेंदी उपन्यास, दूसरा है, पेंदी उपन्यास के विकास का अध्यर्द करने के लिए हम तीर मूख बिंदुओं पर चर्चा करेंगा, ठीक है? अब हम बात करते हैं प्रेम चन्द पुर्व हिंदिय उपन्यास कियोंकि इतने भी क्योंकि हम जाते हैं कि कहानी सम्राट और पन्यास सम्राट प्रेम चन्द को माया था है तो पन्यास का केंद्र भी मुसीत प्रेमचंद्र पुर्व हां्ध मेरभवड मेरव्ड यह तीर भागों अब प्रेम चन्पुरू हिंदी उपन्यास के बारे में चचाते लेते हैं यह हिंदी उपन्यास का प्राराम्भी चरण या काल माना जाता है अबी तब उपन्यास विधा अपना स्वरूर ग्रहण कर लेगे इस काल में उपन्यास विधा अपना स्वरूर ग्रहण करें थे इस काल में लिखे लेगे पन्यास मुख्यत सुधारवादी यह उपदेशवादी प्रवित्य से परिचाली थे अब उनका भूख्य उद्देश समाई में मर्वर्ण्यापदार करना था सरद्धाराम भिल्लवरी एवं लाला स्री निमाजदास के उपन्यासों का उलेग हम कर चुके हैं बच्चों इसके बाद हम इस काल के प्रमुक उपन्यास कारों में जैसे पन्डी पाल की सुभर्ण जिनोंने तिन उपन्यासों के रिचना की उनके तीर प्रमुक उपन्यास हैं रहस्य रखा नूतन प्रह्मचारी तथा एग अजान सव सुजान ठीक इनके उपन्यास यानि बाल की भट्ट जीके उपन्यासों का मुलश्वर सुधारवादी एवं उपदेश मूलक है अब इसके बाद हापू जर्गोवन शिखाते हैं प्रेम चन्दपुरों हिंदी उपन्यास की प्रमपरा में इन्होंने शियामाश्वप नामत एग व्रियद उपन्यास की रचना सन 1888 में की ठीक है इसका प्रमुक जो प्रतिपादी विशय है राधा किंड की प्रेम का चित्रण स्यामाश्वपन भी दिखाया गया है इसके बाद लज्जा नाम मेता ने सुधारवादी धंग कर धूर्त रसिक लाल सोतंत रहा और परतंत लच्मी बिगडे का सुधार आदर्श हिंडू इन चार उपन्यासों की रचनाती इनमें दुर वेशनों यह सामाजी गुराईयों के प्रेडामों को चित्रित किया गया है और पार्टों को समाज में अच्छा कारी करने के लिए पेरिक गया है राधा के इसके बार आते हैं राधा की दास कि वेम चन्द कुरुव हिंदी उपन्यास की परत्परा में अकले जो पन्यास का रहें राधा की दास तो राधा की दास गोवद की समस्या का निवारण करने है निसहाय हिंदुन नामा को पन्यास का उसका हुए बिल्दु क्या था उसको पन्यास का गोवद समस्या कायों के वद की समस्या जो ऐसी गायों कुवद कर देते थे उसी पर किंद्रे की उपन्यास का है ठीक प्रेम चन्पुरु हिंदी पन्यास कारों में जिस उपन्यास का नाम सरवाधिक आदर से लिया जाता है सबसे प्रसित बाभु देव की नंदर खत्री ठीक इन्होंने त्रिस्मी एवं आयारी पन्यासों के माध्यम से पाठ्कों का पर्याप मर्वजन किया ऐसा कहा जाता है कि देव की नंदर खत्री के उपन्यासों को पढ़ने के लिए ही बहुत से अहिंदी भासियों ने हिंदी सिखी जहां पर हिंदी नहीं बोली जाती थी इस उपन्यासों पढ़ने के लिए लोग वहांके हिंदी सिखी इनके लिखे प्रसीद उपन्यासों में चंद्रकांता जो 1891 में लिखा गया चंद्रकांता संतत काजर की कोठरी भूतनाथ कुशुंकमारी नरेंद्र मुहनी विरेंद्र भी इत्यार इनके ये प्रमुख उपन्यासों इन पन्यासों में घटनाओं का सयूजन इतनी कुसंता से किया गया है कि पाठकों की कौटू हल इच्छा आंतर तक जागरित रहती है और साहिती निर से ये उपन्यास उच्छ गूटके कित पाठकों को वागने की इनकी जो सक्त है बेजोड देवकी नंद्र जी की उपन्यासों में समाज में मरवन्यास का काम किया समाज में मरवन्यास पैदा किया जासुसी उपन्यासों का स्री ग्रेश करने का स्री हिंदी में गोपाल गहनी हो जाका है एक जासुसी मतलक जादो जो पन्यास रिखते है जैसे अरीठ लैला तमांतरों जो कहारी आती न Felix आंजी जादो एस प्रफण जादो पन्यास के जो जो स्री क्यों गडेश किये है या आरम करता है वह नीजी तिर जासुसी स्य और आधर से बेहरावazi brit थे, गहमरी जी के उपन्यासों में सरकटी रास, जासुसी की बूल, जासुस पर जासुसी, गुप्त भेल, जासुस की अयारी इन पन्यासों में विसुद्रम रण्जन काही काली किया गया है, जासुसी पन्यासों में कि सुरी लाग बुरस्वामी, जिन्दे की लास, प्लिस्मी महल, लिलावती या बूत तक्ती आदु लेखनी है कि गुष्वामी जी ने कुछ सामाजी था है, कि आज़ी को पन्यास भी लिखे हैं, जिन्में समासुद्रम पर बिशेस बढ़ दिया गया है, ठीक, ऐसे वो पन्यासों में प्रणी परड़य, मस्तानी, सुक्सरवरी और प्यम में आदिका नाम दिया गया है, ठीक है न, प्रेम्चन पुर्व हिंदी उपन्यास कारों में जो कुछ और उपन्यास कारों आते हैं, जैसे अयोध्यासी अपाधा है, हरी होल, का नाम भी हिंदु पन्यासों की परंपरा में पड़ी आदर से लिया लेता है इनके लिखे दो पन्यास बहुत ही हिंदी सायज़ के फिसिद है ठेट हिंदी का ठाट दूसरा है अधिखिला फूर ठीक है प्रथा उपन्यास में हिंदू समाज यानि ठेट हिंदी काठाट में हिंदू समाज की पुरुतियों पर प्रहार किया गया है जबकि अधिला फूल में एक जनीदार की कामता का परिश्कार दिखाए गया है इस प्रकार उनके दोनों ही उपन्यास सुधारवादी उप्रम्परा की उपन्यास हिंदी उपन्यासों की प्रथंतर में लिखे गए प्रमुख उपन्यासों का प्रधान उद्देश्य मरंजन एवं सुधार करना भले उपन्यास कला की द्रिश्ट से इसकार के उपन्यास उलेखी नहूं किन्तु इन्हों ने पन्यास को एक नई दिशा देने का प्रयास किया पन्यास से विशय सिर्फ एवं भासा का जो विकास इस काल में हुआ उसी का संसुरे रूप हम आगे क्यों पन्यासों में हम देखते हैं संच्छेप में हम कह सकते हैं कि इस काल में यानि प्रेम चर्ण पुरुग हिंदी उपन्यास के काल में हिंदी उपन्यास ने अपना मार्ग तलास लिया था यानि जो मार्ग था हिंदी उपन्यास ने वह भूण लिया था खोश दिया अब वह एक राज मार्ग पर पहुंच चुकार था जहां से आगे का रास्ता सीधा आयो सपार दिखाई परता है इस काल के उपन्याज पथांतर यानि मुक्यतर सुधारवादी एवन उपदेश उपदेश आत्मक प्रवित को लेकर लिखे गए जिनका मुल उदेश समाद में जनता का बर्वन जन करना था ठीक है तो बच्चो आज के लिए इतना ही उमीद करताओं की हिंदी पन्यास के वुकास क्रम की प्रंपरा में पेमचन पुखु हिंदी उपन्यास के बारे में हमने आपको जो भी अवगत कराया वह अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा ठीक है बच्चो कल हम पेमचन लिए इतनी उपन्यास के बारे में पढ़ेंगे ठीक बहुत बहुत धन्यवाद